सही है अगर बाई the मान लीजिए अगर आपका नाम कट जा रहा है तो विजय राजभर की आगे क्या तैयारी है?
देखिए, जिस प्रकार से एक छोटे कार्यकर्ता ने विजय राजभर को उठा करके भारतीय जनता पार्टी ने घोसी की विधानसभा में जिता करके और विधानसभा में पहुँचाने का काम किया था, उसी प्रकार लालचंद चौहान भी हमारा भाई, हमारा कार्यकर्ता है। मैं तो ईश्वर से प्रार्थना करता हूँ कि एक और कार्यकर्ता विधानसभा में पहुँचे और अगर हमारी कहीं भी उसको ज़रूरत होगी तो सबसे बड़ा झंडा और सबसे पंक्ति में सबसे आगे आप विजय राजभर को पाएँगे।
दल बदलू धारा क्या होगा?
देखिए, जो दल बदलते हैं उनका आप देख ही रहे हैं, जनता वहाँ करती है, लेकिन ऐसे लोगों से मेरा ये कहना है कि जो जनता की भावनाओं से खेलते हैं, जनता उनको परिणाम ही देना जान गई है। दारा चौहान जो बहुत कॉन्फिडेंसली कह रहे हैं, एक बात वो कहते हैं कि हम दलितों पिछड़ों की जो अनदेखी भारतीय जनता पार्टी कर रही है इसलिए हम भाग रहे हैं। मैं उनसे पूछना चाहता हूँ, अगर आपकी चिंता अगर भारतीय जनता पार्टी नहीं करी होती, आप अति पिछड़े समाज से आते हैं, तो क्या भारतीय जनता पार्टी आपको कैबिनेट मंत्री बनाती, आपको राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाती पिछड़ा मोर्चा? और आप कहते हैं कि भारतीय जनता पार्टी दलितों को मौका नहीं देती है। मैं आपसे, आपके माध्यम से मैं उनसे पूछना चाहता हूं, ठीक है, मैं आपकी बात से सहमत हूं कि भारतीय जनता पार्टी दलितों का शोषण करी, आपका शोषण करी, सबका शोषण करी, लेकिन एक मौका आपको मिला था, हमें भी मिला है, आपको एक मौका अपने मन मस्तिष्क के मिला था कि आप अपना प्रतिनिधि चुन सकते थे, लेकिन आप जो कहते हैं कि दलितों के साथ धोखा हुआ, आपने भी तो दलितों और पिछड़ों के साथ धोखा किया। एक प्रतिनिधि अपना आप दलित नहीं बना पाए, आप पिछड़ा नहीं बना पाए, और आप दलितों और पिछड़ों की बात करते हैं।
देखिए तो आपने कहा जो आपने सवाल पूछा मैंने जब वो पूरा आवरण बना के बातें कर रहे थे पूरा एक लिखित स्क्रिप्ट थी मैंने उनसे पूछ दिया कि आप तो उनके साथ सदन में भी थे। मैंने पूछ दिया सदन में कौन सा सवाल पूछा था कौन सी बात हुई थी या क्या चाहते थे योगी आदित्यनाथ नहीं सुने? तो आपको कुछ लग, लग कुछ कभी सुना उनको बातचीत करते आप तो साथ आते जाते थे पार्टी के भी थे कभी कुछ बात उत करते थे क्या लफाजी करते रहे?
देखिए, मैं अब वो क्या करते थे क्या नहीं करते थे ये मैं नहीं कहना चाहता, लेकिन मैं इतना जानता हूँ, उसी विधानसभा में जनता ने दो साल का मौका हमें दिया था और दो साल में मैंने तीन बार विधानसभा में घोसी की आवाज़ को गुजाया था, न बल्कि सिर्फ घोसी की, मऊ, मोहम्मदाबाद, घोसी मैंने मधुबन छोड़ दिया था, इसलिए कि माननीय मंत्री जी वहाँ थे, लेकिन मधुबन की आवाज़ एक को वहाँ पहुँची नहीं, लेकिन मऊ, मोहम्मदाबाद और घोसी की आवाज़ अभी कहीं आपके रिकॉर्ड में होगा, आप सभी चलाइएगा।
हाँ। नहीं नहीं उसी लिए ना तो मैं कहा उनसे यही क्वेश्चन मैंने पूछ दिया कि जो आपने कुछ पूछा हुआ तो रिकॉर्डिंग होगा बता दीजिए।
जी जी,
तो ये बतिया आपको कट लेना तो का है कुछ पूछना उछना का कब
नहीं वो भाई मैं आपसे फिर कहना चाहता हूं कि जो गरीबों का हित ऐसी नहीं है, जो शोषितों का हित ऐसी नहीं है, जो दलितों का हित ऐसी नहीं है, वो सिर्फ अपने अपने पक्ष में बात करता है, सिर्फ अपनी बात करता है, वो कभी दूसरों की बात नहीं कर सकता।
चलिए बात हो रही है जैसे हम लोग जाते हैं समाज में जैसे आपसे नाराज़गी हो जाए अलग बात है लेकिन राजभर समाज आज भी Omprakash Rajbhar को अपना नेता मानता है। वो बोलते हैं कि आज विजय राजभर विधायक बने लोगों को जगाया तो Omprakash Rajbhar ही किए। Omprakash Rajbhar को अपने समाज कितना बड़ा नेता मानते हैं आप?
देखिए, मैं भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता हूँ और आज राजभर समाज हमें नेता मानने को तैयार है। और अपने मुँह से मैं कहूँ कि राजभर समाज हमें नेता मानता है, आने आने आगे आने वाले समय में आपको स्वयं दिखाई देगा कि राजभर समाज किसको नेता मानता है। आज से अनादिकाल पहले आपने अच्छा क्वेश्चन किया, आज बसंत पंचमी का दिन है। आज से हजारों साल पहले, आज एक हज़ार तेरहवीं महाराजा सुहेलदेव जी की जयंती है। अभी मैं दसों ऐसी जगहों से आ रहा हूँ जहाँ हजारों कार्यकर्ता जो राजभर समाज के लोग हैं अभी जयंती मना रहे हैं और महाराजा सुहेलदेव का खून हमारे रगों में टहल रहा है, बह रहा है। महाराजा सुहेलदेव जी हिंदू राष्ट्ररक्षक थे, सैयद सलार मसूद गाजी को मारने वाले थे, हिंदुओं की रक्षा करने वाले थे, हिंदुस्तान की बहन बेटियों की रक्षा करने वाले थे और हिंदू के मस्जिदों मंदिरों को, उनके धर्म को, उनके देवी देवताओं की रक्षा करने वाले, उनके स्थानों की रक्षा करने वाले थे। लेकिन आज भारतीय जनता पार्टी एक ऐसी पार्टी है जो महाराजा सुहेलदेव के विचारों से ओतप्रोत होकर के और उनके जितने भी हिंदुओं की मंदिरें हैं, उनके स्थान हैं, उनको बढ़ाने का काम, उनको संयोजने का काम और उसके साथ साथ जो हिंदू राष्ट्र रक्षक महाराजा सुहेलदेव जी थे, उनके नाम से ट्रेन चलाने का काम, उनके नाम से विश्वविद्यालय बनाने का काम, उनके नाम से स्मारक स्थल बनाने का काम, ऐसे तमाम सारे काम कर रहे हैं। मैं तो आपके माध्यम से उन सारे दलों से पूछना चाहता हूँ जो आज़ादी के बाद से सारे लोग जो राजभर समाज का सिर्फ वोट लेते थे और महाराजा सुहेलदेव के नाम से अगर एक ईंट भी कहीं उन लोगों ने रखा हो तो मुझे बता दें।
देखिए, अब ये तो कर रहे हैं, लेकिन Omprakash Rajbhar को वर्तमान राजनीति में दरकिनार भी नहीं कर सकते हैं। आज Omprakash Rajbhar का इज्जत ये बढ़ा कि कभी भाजपा ने उनको सम्मान दिया, आज अखिलेश यादव के दाहिने हाथ बन चुके हैं वो।
देखिए, मैं फिर आपसे कहना चाहता हूँ, Omprakash Rajbhar जब से अपनी राजनीति शुरू की 19 साल हो गया, 19वीं अपनी सालगिरह मनाए थे और उस 19 साल के पूरे कार्यकाल में उन्होंने सपा के साथ, उन्होंने मुख्तार के साथ, उन्होंने बसपा के साथ, यानी सबके साथ गठबंधन किया। लेकिन उनके जो कहता है ना कि हरदी, जो कहाँ हरदी लगाई है, जो उनके विधानसभा में पहुंचाने का काम तब हुआ, उनकी किस्मत तब खुली, उनके विधायक तब बने जब भारतीय जनता पार्टी का उनको आशीर्वाद मिला। और मैं फिर एक बार कहना चाहता हूं कि जो समाजवादी पार्टी के जो घेरे में गए हैं, जो कहते थे, वो स्वयं कहते थे कि समाजवादी पार्टी को जो वोट देगा वो अपनी माँ बहन के साथ धोखा करेगा, और वही चले गए और आज उनको धोखा मिल रहा वहाँ। Omprakash Rajbhar जी की पीड़ा मैं समझता हूं, चूंकि वो राजभर समाज से, इसलिए मैं उनकी पीड़ा समझता हूं। आज समाजवादी पार्टी में Omprakash Rajbhar संतुष्ट नहीं हैं, उनके कहने पे जो उन्होंने जो वो सोच के गए थे उससे वो संतुष्ट नहीं है।
चलिए, हो गया, हम लोग बातचीत कर ले। मऊ में आते हैं अंत में। मऊ में भी चर्चा चल रही है जैसे आम जनता में कि विजय राजभर सदर में भी आ सकते हैं, उनको टिकट मिल सकता है BJP से। तैयारी सदर में हो रही है बाहुबली खिलाफ।
देखिए, यहाँ बाहुबली कोई नहीं है। गुंडा माफियाओं को आप बाहुबली बोल के इसको जरा वो कर रहे हैं, यहाँ कोई बाहुबली नहीं है। और मऊ का एक एक बच्चा जो वोट देने लायक नहीं है, वो भी आज एकदम तैयार है कि हम मुख्तार अंसारी जैसे जो छोटे मोटे यहाँ गुंडा, अभी यहाँ एक हमारे शर्मा के एक प्रधान हैं, आनंद यादव। अभी मैंने देखा कि उनका नाम सबसे ऊपर गैंगस्टर में है और उस सबसे निचली लाइन में मुख्तार, यानी उनकी गैंग का लीडर आज वो हो गया। तो ये परिवर्तन है, भारतीय जनता पार्टी की सरकार है और जो भी, इवन मैं भी अगर कोई गलत काम करता हूँ तो कानूनी रूप से हमें भी सज़ा मिलेगी और उनको मिल रही है। रही बात चुनाव की, तो भारतीय जनता पार्टी अगर यहाँ से या कहीं से भी हमको मौका देगी तो उसी वेग से मैं लड़ूंगा और झंडा एकदम ऊंचा करने का मैं काम करूंगा।
एकदम झंडा फहरा देना इस बार।
जी,
रुकेगा छठवीं बार की मुख्तार का फहर जाएगा।
भारतीय जनता पार्टी का झंडा हमेशा बुलंदियों तक जाएगा और जाता रहेगा।
पिछली बार तो रुक गया था सदर में,
मैं कह रहा हूँ, सदर में पिछली बार भारतीय जनता पार्टी का कमल का निशान नहीं था, अगर रहा होता तो वहीं पताका हो गया होता।
पता क्या हो गया होता। तो देखिए ये थे विजय राजभर जी, बड़े दिन बाद मिल गए हैं और चुनावी चर्चा चल रही है, चुनावी माहौल है, जनता के बीच में जा रहे हैं तमाम। और क्या इनसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा, फिर चुनावी माहौल में इनसे चला जाएगा, बतियाया जाएगा।
पे लगातार यहाँ जनता बनी रही और चुनाव की बातें की। तो आप ये ब्रह्मस्थान का पोखरा देख लीजिए, ये मऊ का एक पवित्र स्थान है, यहीं से हमने मऊ का बताया चुनावी मूड। तो आगे चलेंगे अगली विधानसभा में और जानेंगे कि क्या है चुनावी मूड। लेकिन इतना तो तय हो गया कि स्थानीय नागरिक मुख्तार अंसारी को पसंद नहीं करते हैं और मुख्तार अंसारी क्यों जीतते हैं ये भी जनता ने बता दिया।